अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों साथियों, आज हम बात करेंगे शिहाब भाई के बारे में। शिहाब भाई कहाँ पर हैं, क्या कर रहे हैं, शिहाब भाई ने आज अपना ये सफ़र शुरू किया या नहीं किया। अगर आज शिहाब भाई ने अपना ये सफ़र शुरू कर दिया तो वो इस वक्त कहाँ पहुँचे, और अगर आज भी शिहाब भाई ने अपना ये सफ़र शुरू नहीं किया है तो वो कब अपने इस सफ़र को शुरू कर रहे हैं, कब अपनी इस मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं। दोस्तों मैं पूरी कुछ लोकेशन आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, इसीलिए आप इस वीडियो के एंड तक बने रहिए। दोस्तों आज तारीख हो चुकी है 12 जनवरी, तो आज की शिहाब भाई की क्या लोकेशन है, क्या अपडेट है, मैं सब कुछ आपको इस वीडियो में क्लियर बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक कर दो और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, ताकि जैसे ही शिहाब भाई की कोई भी नई अपडेट आए मैं आप तक जरूर पहुंचाता रहूं। अगले देशों का सफ़र मैं आप तक जरूर दिखाता रहूं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि शिहाब भाई को अपने इस सफ़र पर अपने घर से चले हुए कितने दिन का वक्त बीत चुका। तो मेरे अजीज़ दोस्तों साथियों, आज मैं आपको बता दूं अपने इस सफ़र पर शिहाब भाई को अपने घर से चले हुए तकरीबन 225 दिन का वक्त बीत चुका है। यानी कि 225 दिन पहले शिहाब भाई ने अपना ये सफ़र शुरू किया था, ये सोच करके कि मैं 2023 का हज अदा करूंगा और इंशाअल्लाह ज़रूर मुझे 2023 का हज मिलेगा। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि साल भी बदल चुका है, नया साल भी आ चुका है, 2023 भी लग चुका है। अब आने वाले हज में जो समय बचा है वो तकरीबन 5 या 6 महीने का समय बचा है। दोस्तों शिहाब भाई की लोकेशन की अगर बात करें तो मेरे अजीज़ दोस्तों साथियों, शिहाब भाई की लोकेशन आप सब जानते हैं। शिहाब भाई अभी भी अपने इस भारत देश के अंदर ही मौजूद हैं। शिहाब भाई ने आज भी ये अपना सफ़र शुरू नहीं किया। दोस्तों शिहाब भाई का जो सफ़र है ये इस वक्त अपने इस भारत देश के अंदर पंजाब राज्य और पंजाब राज्य का जिला अमृतसर, अमृतसर जिले का एक गांव शाखा पिंड। दोस्तों ये इस वक्त भी इसी शाखा पिंड गांव के एक आफिया किड्स नाम का एक स्कूल है, ये इस वक्त भी यहीं पर रुके हुए हैं। दोस्तों बात करें न यहाँ पर रुके हुए कितने दिन का वक्त बीत चुका, तो मेरे अजीज़ दोस्तों साथियों, सोशल मीडिया के हवाले से सुना जा रहा है और उन सब में ये बताया जाता है कि शिहाब भाई को यहाँ पर रुके हुए तकरीबन 4 माह से भी ऊपर का वक्त बीत चुका है। यानी कि 4 महीने से शिहाब भाई ने सफ़र नहीं किया, 4 महीने से शिहाब भाई की एक ही लोकेशन है, एक ही अपडेट है। दोस्तों बात करें वीजे की, तो मेरे अजीज़ दोस्तों साथियों, शिहाब भाई को वीजा भी नहीं मिला। बस आप सभी से यही अपील है कि आप सब शिहाब भाई के हक में दुआ करते रहिए, जितनी हो सके इतनी हक में दुआ की जाए ताकि जल्द से जल्द शिहाब भाई का सफ़र ये शुरू हो और ये अपनी इस मंजिल को पा जाएं।